हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका TRISHAKTI ACADEMY में। दोस्तों आज हम बाइनोमियल थ्योरम द्विपद प्रमेय का पार्ट थ्री आपके लिए लेके आए हैं। इससे पहले हमने दो पार्ट, पार्ट वन और पार्ट टू जो की है बाइनोमियल थ्योरम के, वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम आज डिस्कस करेंगे पार्ट थ्री पे, जिस पे आपको न्यूमेरिकल्स देखने को मिलेंगे जो कि इम्पोर्टेंट होंगे आपके एग्जाम के लिए। तो इस वीडियो में आपको हम न्यूमेरिकल्स पार्ट पढ़ाएंगे। तो दोस्तों आप देखिए, सबसे पहले जो आपका क्वेश्चन है वो है find the coefficient of x की power fifteen in the expansion of x minus x square की पावर टेन। तो x minus x square की पावर टेन के एक्सपेंशन में हमने जो है x की पावर फिफ्टीन का क्या निकालना है, कोफिशिएंट या गुणांक निकालना है, जो कि कल मैंने आपको बताया था प्रीवियस वीडियो में दोस्तों कि जो गुणांक होते हैं वो क्या होते हैं दोस्तों, वो होते हैं N C zero, N C one comma N C two. ये जो दोस्तों हैं ये क्या हैं, बाइनोमियल कोफिशिएंट या द्विपद गुणांक हैं। इसी पे हमने x की पावर फिफ्टीन का कोफिशिएंट हमने क्या करना है, फाइंड करना है। तो दोस्तों हम देखिए इसे कैसे करेंगे। सबसे पहले दोस्तों हम इसे कंपेयर करेंगे किससे, x plus ए की पावर एन से हम इसे कंपैरिजन कर लेते हैं। यहाँ मैंने कैपिटल एक्स लिया है और कैपिटल ए लिया है कंपेयर करने के लिए। तो x जो हो जाएगा इक्वल हो जाएगा स्मॉल एक्स के, और कैपिटल ए इक्वल हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर के। एन जो है दोस्तों, यहाँ एन की जो वैल्यू है वो है टेन। तो दोस्तों अब देखिए हम इसी फॉर्मूले पे, जो फॉर्मूला हमने पढ़ा था आर प्लस वनवा पद, जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था, जनरल टर्म जो हमने पढ़ा था, तो हम उस फॉर्मूले पे रख लेते हैं। तो टी आर प्लस वन जो हमने पढ़ा था दोस्तों, वो पढ़ा था एन सी आर एक्स की power n minus r a की पावर are. ये कैपिटल एक्स है, एन माइनस आर ए की पावर are. अब दोस्तों आप बोलोगे कि आपने जनरल टर्म पे क्यों रखा इसे, क्यों जनरल टर्म का फॉर्मूला अप्लाई किया। दोस्तों आपसे पूछा गया है क्या, कोफिशिएंट। तो कोफिशिएंट में हमें किस चीज़ की नीड है, एन और आर की। एन सी आर ही तो कोफिशिएंट है दोस्तों। इसमें जो हमें नीड है, एन की नीड है और आर की नीड है। और दोस्तों एन जो हमारे पास है टेन है, हमें क्या चाहिए, आर। तो हमें जो आर चाहिए वो हम कहाँ से निकालेंगे, वो निकालेंगे हम जनरल टर्म से आर की वैल्यू निकालेंगे। अगर हमने आर फाइंड कर लिया तो हमारा कोफिशिएंट जो है वो निकल जाएगा। तो हम आर की वैल्यू के लिए जो है जनरल टर्म का जो है फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, जिससे कि हमें आर की वैल्यू पता चल जाए।
तो दोस्तों देखिए यहाँ जो फॉर्मूला है एन सी आर, एन जो हमारे पास है टेन, सी आर हमें पता नहीं है, हमने आर फाइंड करना है। एक्स की power n minus r, x जो है दोस्तों एक्स ही है, एक्स की power n minus r, a की power r minus x square की पावर are. अब हम इसे सॉल्व कर लेते हैं दोस्तों। टेन सी आर एक्स की पावर टेन माइनस आर, ये माइनस दोस्तों हम बाहर निकाल लेते हैं, माइनस वन की पावर are, ये बच जाएगा एक्स की पावर टू आर। तो दोस्तों ये माइनस वन की पावर are को हम आगे ले आते हैं और यह हो जाएगा टेन सी आर एक्स की power ten minus r x की पावर टू आर. तो दोस्तों अब देखिए हम इसे सिंपली सॉल्व करेंगे, कैसे करेंगे वो आप देखिए। माइनस वन की power r ten C r. अब यहाँ पर देखिए दोस्तों आपने पढ़ा होगा घातांक जो कि है घात घातांक पढ़ा होगा आपने कि गुणा में जो घातें होती है वो क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। जब हम गुणा करते हैं तो उनमें घातें जुड़ जाती हैं। तो x की पावर ये हो जाएगा टेन माइनस आर, ये गुणा किए हैं हमने तो इनकी घातें जो है जुड़ जाएंगी टू are. तो दोस्तों फिर देखिए माइनस वन की power r ten C r x की power minus one minus two plus two, तो ये हो जाएगा टेन प्लस आर. अब यहाँ से दो, दे, देखिए दोस्तों आपको करना क्या है। यहाँ से दोस्तों आपको दिया क्या है कि x की पावर फिफ्टीन का हमें कोफिशिएंट निकालना है। तो x की पावर फिफ्टीन का हमें जब कोफिशिएंट निकालना पड़ेगा तो इस x की पावर x को भी तो x की जो पावर है वो भी फिफ्टीन होनी चाहिए। तो ये x की पावर जो है फिफ्टीन होनी चाहिए। तो हम इनकी घातों की जो क्या है दोस्तों हम इनकी कंपेयर कर लेंगे जिससे कि हमारा आर की वैल्यू फाइंड हो जाए। तो ten plus r equal to कितना हो जाएगा फिफ्टीन, आर की वैल्यू जो है दोस्तों यहाँ से क्या आ जाएगी फाइव आ जाएगी। दोस्तों हमने क्यों इसे कंपेयर किया, क्योंकि हमें x की पावर फिफ्टीन चाहिए। तो हमने x की पावर फिफ्टीन का कोफिशिएंट यही होगा दोस्तों, तो x की पावर इसे भी x की पावर फिफ्टीन होना पड़ेगा। तो हमने इसकी पावर की जो कंपेयर है इसके साथ की, तो r की वैल्यू जो आ गई फाइव। अब हम सिंपली इस फॉर्मूले पे इसे r की पावर फाइव रख लेंगे। R की पावर r जो है हम यहाँ पर क्या रखेंगे फाइव, तो यहाँ पर जो है दोस्तों आपका आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों आप देखिए r जो है यहाँ पर हम फाइव रखेंगे तो यहाँ पर आंसर हम देखते हैं क्या आएगा, माइनस वन की power five ten C five x ten plus five. ये दोस्तों x की पावर फिफ्टीन हो गया टोटल। तो हम इसे लिखे ना लिखे कोई वैल्यू है नहीं, क्योंकि हमें इसका कॉफिशिएंट पूछा है तो कॉफिशिएंट खाली ये होता है। तो आप देखिए माइनस वन की पावर फाइव किसी भी साइन में अगर माइनस साइन है उसकी पावर अगर ऑड होगी तो वो माइनस ही होगा, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो माइनस टेन सी फाइव। ये दोस्तों आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं आपको यहाँ करके दिखाता हूँ। माइनस टेन सी फाइव की अब हमें वैल्यू निकालनी है। तो दोस्तों हमें, हमने पढ़ाई है कॉम्बिनेशन, तो वो फार्मूला एन सी आर का फार्मूला हम यहाँ पर अप्लाई कर लेंगे, जो कि क्या होता है दोस्तों, n factorial upon n minus r factorial r factorial. तो दोस्तों देखिए आप, ये हो जाएगा ten factorial upon ten minus r factorial five factorial into five factorial. ये हो जाएगा दोस्तों आपका टेन फैक्टोरियल, टेन में से फाइव गया five factorial into five factorial. फिर इसे हम सॉल्व करेंगे दोस्तों, तो ये हो जाएगा ten into nine into eight into seven into six into five factorial. हम यहाँ पर रुक जाएंगे क्योंकि ये कैंसिल आउट हो जाएगा नीचे से। Five factorial into five into four into three into two, five factorial से फाइव फैक्टोरियल हमने कैंसिल कर लिया, थ्री और टू सिक्स से हमने सिक्स को कैंसिल आउट कर लिया, फोर से हम एट को टू बार कैंसिल कर लेंगे और फाइव से टेन को हम टू बार क्या कर लेंगे, कैंसिल कर लेंगे। तो ये आंसर जो आ जाएगा दोस्तों आपका माइनस जो साइन है वो लिख लिया, फिर ये आ जाएगा आपका क्या बचा two into nine into two into seven. ये आपका आंसर हो गया, जो कि सेवन टू टू जब फोर, फोर और nine thirty six into seven. फिर हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फोर सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और फोर ट्वेंटी फाइव। ये दोस्तों ये देखिए आपका जो है आंसर आ गया है माइनस दो सौ बावन। माइनस दो सौ बावन जो है एक्स की पावर फिफ्टीन का कॉफिशिएंट आपका माइनस दो सौ बावन आ गया कॉफिशिएंट। इसी प्रकार दोस्तों आपको मैं अब आगे क्वेश्चन बताता हूँ। आपने इसमें देख लिया होगा कि हमने कॉफिशिएंट कैसे निकालना है। कॉफिशिएंट मैंने अपने आपको बताया है कि कॉफिशिएंट जो होता है एन सी आर, ये चीज़ें कॉफिशिएंट होती है, बाइनोमियल कॉफिशिएंट, इनकी वैल्यू आपने निकालनी है। इसमें हमें एन दिया था टेन और आर की वैल्यू हमें फाइंड नहीं थी, तो आर की वैल्यू हमने टी जनरल टर्म जो होता है formula N C R x की power n minus r a की पावर are से हमने आर की वैल्यू निकाली, कंपेयरिंग की और कॉफिशिएंट निकाल लिया। अब मैं किसी अदर कॉन्सेप्ट पे आपको क्वेश्चन बताता हूँ। दोस्तों सेकंड क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन टू, जिसमें हमने मिडिल टर्म जो है फाइंड करना है। Find the middle term in the expansion of two a upon three minus three upon two a की होल पावर सिक्स के एक्सपेंशन में हमने दोस्तों जो है मिडिल टर्म मध्यपद ज्ञात करना है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि मिडिल टर्म जो फाइंड करना है उसके दो केस होते हैं। एक तो कोई केस होता है आपका इवन जो ये है, और एक होता है ऑड। ऑड पे दो मध्यपद आते हैं और इवन में खाली एक ही मध्यपद आता है। इसके लिए मैंने आपको फार्मूले बताए थे। इवन के जो सम है, इवन इवन संख्याएं जो है सम वन two four six eight ten जो कि इवन संख्याएं हैं, इनके लिए जो आपका फॉर्मूला बनता है वो होता है N by two plus वनवा पद जो होगा आपका दोस्तों, एन अपॉन टू प्लस वनवा पद जो होगा आपका मिडिल टर्म होगा। और जो और संख्याएं हैं एन जो है विषम, और अगर यहाँ पर सेवन होता सपोज, तो विषम संख्याओं के लिए दो मिडिल टर्म आएंगे जो कि होते हैं N plus one upon two वहाँ पद और एन प्लस थ्री अपॉन टू वा पद। ये ऑड के लिए हो गया दोस्तों, ये इवन के लिए हो गया। तो हम इस क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें जो एन है वो है इवन। तो इवन के लिए हमारे पास सिंपली फार्मूला है N by two plus one वा पद। तो इसका मिडल टर्म जो हो जाएगा दोस्तों, एन है six upon two plus one, ये हो जाएगा आपका six upon two three plus one four equal to four. फोरवा पद जो है दोस्तों इसका क्या हो जाएगा, फोर्थ टर्म जो है दोस्तों इसका क्या हो जाएगा, मिडिल टर्म। तो हम इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे, जनरल टर्म से, क्योंकि वहाँ ही आरवा पद आर प्लस वनवा पद हमें ज्ञात होता है, तो वहीं से ही हम क्या निकालेंगे, इसकी वैल्यू निकालेंगे। तो हम सीधे जनरल टर्म या व्यापक व्यापक पद का फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं। T R plus one equal to होता है आपका एन सी आर एक्स की power N minus R A की पावर are. ये आपका जो है व्यापक पद या जनरल टर्म का फॉर्मूला है, जिसमें आर की जो वैल्यू है आपको दिख रही होगी, क्या है दोस्तों, फोर नहीं है। आर की वैल्यू यहाँ क्या हो जाएगी दोस्तों, थ्री, क्योंकि हमें आर फोरवा पद निकालना है। तो दोस्तों हमने पढ़ाया था कि टी आर प्लस वन क्या होता है, आर प्लस वनवा पद होता है। तो आर प्लस वन वा पद जो हो जाएगा थ्री प्लस वन फोर, फोरवा पद हो जाएगा। तो आर की वैल्यू जो हम लेंगे यहाँ थ्री लेंगे। तो दोस्तों हम इस फॉर्मूले पे अप्लाई कर लेंगे, जिसमें x की जो वैल्यू होगी टू ए अपॉन थ्री होगी और a की जो वैल्यू होगी वो होगी minus three A three upon two A. तो दोस्तों हम सीधे फॉर्मूले पे लिख लेते हैं, जहां n है आपका सिक्स, सी आर जो है थ्री, एक्स जो है आपका two upon two A upon three, N minus R, N minus R six minus three three हो जाएगा, और ए ए जो है minus three upon two A है, minus three upon two A की पावर are जो कि है थ्री। तो दोस्तों हम इसे सॉल्व कर लेंगे, ये हो जाएगा सिक्स सी थ्री टू की पावर थ्री ए की पावर थ्री अपॉन थ्री की पावर थ्री, और यहाँ हो जाएगा दोस्तों आपका ये हो जाएगा माइनस थ्री की पावर थ्री अपॉन टू की पावर थ्री इंटू ए की पावर थ्री। तो अगर ये माइनस को आप बाहर ले लोगे तो माइनस बाहर आ जाएगा, वन की पावर थ्री होगा तो ये ऑड ही हो जाएगा, तो ये माइनस का चिन्ह हो जाएगा सिक्स सी थ्री। और दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो ये है टू की power three a cube upon three की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर थ्री अपॉन टू की पावर थ्री इंटू ए की पावर थ्री। ये कैंसिल हो रहे हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं इससे ये कैंसिल हो रहा है, इससे ये कैंसिल हो रहा है और इससे ये क्वेश्चन कैंसिल हो रहा है। तो इसकी जो वैल्यू होगी दोस्तों माइनस सिक्स सी थ्री इसकी वैल्यू आ गई, जिसे ही हम सॉल्व कर लेंगे कॉम्बिनेशन से फॉर्मूला लगा के। एन सी आर जो होता है n factorial n minus r factorial r factorial. तो दोस्तों आप देख सकते हो कि आपका जो है बाइनोमियल में कितना यूज हो रहा है फैक्टोरियल का और किसका, एन सी आर और एन पी आर का। तो आपको मस्ट हो जाता है इन्हें देखना या इन्हें पढ़ना, जिससे कि आपका बेस क्लियर हो जाए। जब तक आपका ये क्लियर नहीं होगा तब तक आप बाइनोमियल के क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे, क्योंकि पूरी कैलकुलेशन जो है डिपेंड करती है फैक्टोरियल और N P R N C R पे। तो ये हम खोल लेंगे, ये हो जाएगा n factorial n minus r factorial three factorial और आर फैक्टोरियल जो कि है थ्री फैक्टोरियल। तो दोस्तों हम इसे सिंपली सॉल्व करेंगे सिक्स इंटू फाइव। आपको मैंने पहले ही बताया कि फैक्टोरियल है तो ये कंटिन्यूसली क्या है डिक्रीज होते रहेगा। Six into five into four into three factorial पे हम स्टॉप हो जाएंगे, जिससे ये कैंसिल आउट हो जाए। Three into two, three factorial से थ्री फैक्टोरियल हम कैंसिल कर लेंगे, थ्री टू जा सिक्स कैंसिल हो गया, ये आंसर आ गया माइनस ट्वेंटी। तो दोस्तों देखिए आप कितनी जल्दी आपका आंसर आ गया। हमने मिडिल टर्म फाइंड कर लिया जो कि है माइनस ट्वेंटी, इसका जो है मिडिल टर्म है। तो दोस्तों हमने इसमें कुछ नहीं किया, हमें यहाँ देखा कि एन ई वन है तो हमने सीधे फार्मूला लगाया, उसके बाद हमने जनरल टर्म का फार्मूला लगा के हमने ये वैल्यू निकाल ली है। तो दोस्तों इस प्रकार आपने भी घर में प्रैक्टिस करनी है। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आते तो हमने अपना टेलीग्राम चैनल TRISHAKTI ACADEMY के नाम से है, आप वहाँ हमें सेंड कर सकते हैं, जिसका आंसर आपको इजीली हम प्रोवाइड करा देंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में अभी मैं आपको आगे जो है आपको कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन दूंगा और जिन्हें आपने घर में प्रैक्टिस करना है, और फिर नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। दोस्तों अब हम एक क्वेश्चन और देखेंगे जिसमें स्टूडेंट को जो कि घुमाया जाता है। ये क्वेश्चन कुछ नहीं है दोस्तों, मैं बताता हूँ आपको पढ़ के क्या है। Find the term independent of x in the expansion of x plus one upon x की पावर टेन। हमें x plus one upon x के प्रसार में जो है दोस्तों x का इंडिपेंडेंट टर्म, मतलब x से जो स्वतंत्र पद है वह हमें निकालना है x plus one upon x की पावर टेन के एक्सपेंशन में। तो दोस्तों वही है, x से जो इंडिपेंडेंट टर्म होगा वो हमें पता ही है क्या होगा, Binomial Coefficient ही होगा, क्योंकि एक्स से जो इंडिपेंडेंट हो गया वो N C R N P R N C R ही होगा, क्योंकि ये इंडिपेंडेंट है तो एक्स इसमें आएगा नहीं। तो वही है दोस्तों जो मैंने आपको पहले बताया है कि Binomial Coefficient निकालना, तो इसमें भी हमने Binomial Coefficient ही निकालना है, खाली इसकी जो है भाषा चेंज कर दी है, क्वेश्चन सेम है, इसमें भी हमने क्या है Binomial Coefficient ही निकालना है। तो दोस्तों देखिए हम कैसे निकालेंगे इसमें Binomial Coefficient. सबसे पहले दोस्तों हमें दिया क्या है, एन बराबर टेन दिया है। हमें अब Binomial Coefficient या एक्स से इंडिपेंडेंट टर्म के लिए हमें एक चीज़ की और ज़रूरत है, किसकी, आर की, जो हमें फाइंड करनी है। अगर हमने आर की वैल्यू निकाल ली तो क्या होगा दोस्तों, हमें इंडिपेंडेंट टर्म मिल जाएगा। एक्स का इंडिपेंडेंट टर्म हमें आर की वैल्यू फाइंड करने में हेल्प करेगा। अभी देखिए कैसे। तो दोस्तों हम सीधे टी आर प्लस वन पद देखते हैं, जो होता है एन सी आर एक्स की power n minus r a की पावर are. तो दोस्तों ये देखिए N C R N T N C R X जो है एक्स ही है, एक्स की power n minus r, a जो है वन अपॉन एक्स है, वन अपॉन एक्स की पावर are. तो दोस्तों इसी करिए आप टेन सी आर एक्स की power n minus r, x की पावर नीचे है, ये एक्स की पावर are होगी तो ऊपर जाएगी, एक्स की पावर माइनस are हो जाएगा। तो दोस्तों अभी मैंने आपको बताया था कि जो गुणा में घातें हैं वो क्या होती है, जुड़ती हैं, तो यहाँ माइनस का साइन है तो ये माइनस हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए टेन सी आर एक्स की power n minus two r, ये एन है minus two r minus minus plus. तो दोस्तों ये देखिए अब हमें यहाँ जो है एक्स का इंडिपेंडेंट टर्म क्या होगा, एक्स, एक्स से इंडिपेंडेंट क्या होगा दोस्तों, मतलब जिसमें एक्स ना हो। तो दोस्तों एक्स ना हो तो मैं एक्स की पावर क्या होनी चाहिए दोस्तों, वो होनी चाहिए जीरो। मतलब एक्स की पावर जब जीरो होगी तो एक्स तभी तो इंडिपेंडेंट होगा, तो हमें एक्स का कंपेयर इससे कर देना है, एक्स की power zero equal to x की power n minus two r. तो यहाँ से आप दोस्तों देखिए एक्स की power n minus two r और एक्स की पावर जीरो का जब हम कंपैरिजन करेंगे दोस्तों तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों x zero equal to x की पावर टेन, हमारे पास जो है एन की वैल्यू है माइनस टू are, तो ये हो जाएगा ten minus two r equal to zero. तो यहाँ से two r equal to ten, जब हम इसे राइट हैंड साइड लेके जाएंगे पॉजिटिव हो जाएगा टू are into ten. फिर आर की वैल्यू जो है दोस्तों यहाँ से क्या आ गई, फाइव। Are की वैल्यू हमें फाइंड हो गई कि आर की वैल्यू जो है दोस्तों यहाँ से फाइव हमें ज्ञात हो गई, फाइंड हो गई। तो हम सिंपली जो है इस फॉर्मूले में हम एक्स की आर की वैल्यू फाइव पुट करेंगे और हमें जो है एक्स से इंडिपेंडेंट टर्म फाइंड हो जाएगा। दोस्तों देखिए कैसे हमें फाइंड होगा, ये हो जाएगा टेन सी फाइव ये हो जाएगा n factorial n upon n minus r factorial, r factorial हम इसमें करेंगे, ये हो जाएगा ten minus five five factorial into r factorial जो कि है five factorial, ten into nine into eight into seven into six into five factorial upon five factorial into five into four into three into two into one. Five factorial से फाइव फैक्टोरियल हम कैंसिल कर लेंगे और फाइव से हम ये टू बार कैंसिल कर लेंगे, फोर टू या एट से कैंसिल हो गया, थ्री से ये थ्री बार कैंसिल हो गया, तो ये हो, हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका सेवन और six into six into three two जा सिक्स, ये हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स इंटू सेवन जो कि हो जाएगा सेवन सिक्स जा फोर्टी टू फोर, सेवन जा ट्वेंटी वन और ट्वेंटी फाइव, दो सौ बावन जो है दोस्तों एक्स से इंडिपेंडेंट टर्म की वैल्यू आ गई आपकी टू फाइव टू, आंसर आपका आ गया। दोस्तों एक बार हम इसे देख लेते हैं कि कैसे किया हमने। दोस्तों हमें इसमें पूछा है एक्स से इंडिपेंडेंट टर्म, मतलब एक्स नहीं होना चाहिए, तो एक्स की पावर जीरो होनी चाहिए, तभी हमने यहाँ कंपेयर किया कि एक्स की पावर जीरो होगी तभी ये इंडिपेंडेंट टर्म होगा। एक्स की पावर जीरो होगी तो यहाँ से हमें आर की वैल्यू फाइंड होगी, जो हमने सिंपली यहाँ फॉर्मूले पे रख ली। अगर हम यहाँ आर की वैल्यू भी रखते फाइव तो ये टेन से टेन जीरो ही हो जाती, ये हम छोड़ देंगे क्योंकि ये ऑटोमेटिकली जीरो हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको तीन बेसिक कॉन्सेप्ट बता दिए हैं, जो भी अब आपको प्रैक्टिस करनी है घर में अपने, और अदर जो कॉन्सेप्ट हैं इसी पे डिपेंडेंट हैं, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लगाने हैं जिससे आपका टाइम बच सके एग्ज़ाम में। तो दोस्तों मैं अब आपको कुछ क्वेश्चन घर के लिए देता हूँ जिससे, जिसकी आप प्रैक्टिस करोगे। दोस्तों कुछ क्वेश्चन आपके होमवर्क में है। ये क्वेश्चन वन है, find the tenth term in the expansion of two x square plus one upon x की होल पावर ट्वेल्व। इसके एक्सपेंशन में आपने टेंथ दसवां पद जो है बताना है। सेकंड में आपने मिडिल टर्म फाइंड करना है इन दोनों के एक्सपेंशन में, और थर्ड जो है आपने x की पावर इलेवन का कोफिशिएंट बताना है x cube minus two upon x square की होल पावर ट्वेल्व के एक्सपेंशन में आपने x की पावर इलेवन का कोफिशिएंट बताना है। तो दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने आपको इतने ही क्वेश्चन दिए हैं, आपने इनको तो करना ही करना है, बल्कि अपनी तरफ से भी आपने जो है प्रैक्टिस बनाए रखनी है कि मेरे से कितने क्वेश्चन हो पा रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, आप कितने पानी में हैं, खुद ही आपने जज करना है अपने को कि आप कितने पानी में हो या नहीं हो। तो हमारे दो लेसन यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। फर्स्ट लेसन हमारा फैक्टोरियल नोटेशन और सेकंड बाइनोमियल थ्योरम। और यूनिट फर्स्ट चल रही है दोस्तों हमारी। इसके बाद जो चैप्टर है दोस्तों वो है पार्शियल फ्रैक्शन, जिसे बोलते हैं हिंदी में आंशिक भिन्न। उसमें से दोस्तों आपका एक सिक्स नंबर का क्वेश्चन बनता है और एक टेन नंबर का क्वेश्चन बनता है। तो दोस्तों वो काफ़ी इम्पोर्टेंट चैप्टर है तो और इजी भी है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको पार्शियल फ्रैक्शन या आंशिक भिन्न कराएंगे। तो आप बाइनोमियल थ्योरम के तब तक प्रैक्टिस कर लीजिए और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे दोस्तों। तब तक आप प्रैक्टिस कीजिए क्वेश्चनों की, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल TRISHAKTI ACADEMY को ज्वाइन करना ना भूलें, क्योंकि वहाँ पर अब आपको previous years paper plus notes और सब कुछ आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आप वहाँ हमें ज़रूर ज्वाइन कीजिए, जिससे आपको काफ़ी हद तक हेल्प हो सके। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.